हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक की Pick a Card Reading. इस बारी की Pick a Card Reading का टॉपिक है their current Energies, यानी कि कोई भी लव्ड वन है जिनके बारे में आप जानना चाहते हैं कि आखिर वो आपके बारे में मन ही मन क्या सोचते हैं, क्या उनके Emotions हैं आपके लिए, क्या वो फील करते हैं, क्या उनके Intentions हैं और क्या उनका नेक्स्ट स्टेप रहेगा आपके साथ relationship में, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इन्हीं सब सवालों के जवाबों को जानने के लिए आपने इन तीनों में से एक पाइल को चूज़ करना है। पाइल सिलेक्शन के लिए मेरे पास दो ऑप्शंस हैं। First is intuitive method and the other one is your birth month. तो सबसे पहले अगर आप इंट्यूटिवली पाइल को चूज़ करना चाहते हैं, पाइल वन में हमारे पास White Crystal है, पाइल टू में हमारे पास ग्रीन ये बॉल वाला क्रिस्टल है एंड पाइल थ्री में हमारे पास Yellow Crystal है। तो आपने जो भी आपके लव्ड वन हैं जिनके बारे में या जिनकी current Energies के बारे में आप जानना चाहते हैं, उनके thoughts, feelings, emotions, intentions, next steps के बारे में आप जानना चाहते हैं, उनके बारे में आपने सोचना है और आंखें खोलते ही जो भी पाइल आपको इन तीनों में से दिखता है या अट्रैक्ट करता है, आपने उसको चूज़ कर लेना है। अब मैं हर वीडियो में बोलती हूँ कि इंट्यूटिवली आप इसीलिए कंफ्यूज होते हैं क्योंकि आप एनालाइज करने लग जाते हैं या फिर आप ज़्यादा वक्त लगाते हैं। अगर आप इंस्टेंटली you know अपनी गट फीलिंग, अपनी इंट्यूशन को ट्रस्ट करते हैं और जो भी पाइल आपको सबसे पहले दिखता है या फिर जिसकी तरफ आप अट्रैक्ट होते हैं, यहाँ पर पाइल भी हो सकता है, ऑप्शन भी हो सकता है, उसको आप चूज़ कर लेते हैं। ट्रस्ट मी, आप करेक्ट पाइल का सिलेक्शन करते हैं एंड आपको करेक्ट आंसर भी मिलता है। बट स्टिल अगर आपको लगता है कि भाई इंट्यूटिव मेथड डिफ़िकल्ट है तो बर्थ मंथ के हिसाब से भी आप चूज़ कर सकते हैं। अगर आपका बर्थ जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल में से किसी भी मंथ में होता है तो आपके लिए पाइल वन है, और अगर आपका बर्थ मई, जून, जुलाई, अगस्त में से किसी भी मंथ में होता है आपके लिए पाइल टू है, और अगर आपका मंथ बर्थ सॉरी सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में से किसी भी मंथ में होता है तो आपके लिए पाइल थ्री है। अब देखिए, मुझे थोड़ा सा लगता है कि ऐसा नहीं हो सकता कि फर्स्ट चार महीनों में जिनका बर्थ होता है उन सब की love लाइफ या you know energies love relationship की सेम होंगी। और अगर आपको भी इस तरीके की एक फीलिंग आती है तो आप सिंपली वन टू थ्री करके भी चूज़ कर सकते हैं। वन टू थ्री आपकी चॉइस है। बाकी मैं तो आपको बोलूँगी कि आप इंट्यूटिव मेथड के हिसाब से चूज़ करें। Trust your intuition, trust your gut feeling, वो कभी आपको dhokha नहीं देगी अगर आप you know again उसको ट्रस्ट करेंगे। और जैसे ही आप आंखें खोलते हैं, आपको जो पाइल सबसे पहले दिखता है या जिस आप ऑप्शन की तरफ, क्रिस्टल की तरफ सबसे पहले अट्रैक्ट होते हैं, उसको आप चूज़ करते हैं। तो I hope कि आपने पाइल चूज़ कर लिया है और अगर नहीं किया है तो you can take your own time in choosing the pile. आप वीडियो को भी पॉज कर सकते हैं। और चलिए जी, मैं आपको आपकी रीडिंग में मिलती हूँ। और अगर आपने पाइल वन यानी कि White Crystal को चूज़ किया है या फिर आपका बर्थ जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल में से किसी भी मंथ में होता है, ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं पाइल वन की कार्ड्स क्या कहते हैं, जिनके बारे में भी सोचकर आपने ये पाइल चूज़ किया है, उनकी क्या true thoughts, feelings, emotions, intentions हैं आपके लिए, क्या उनके Next steps रहेंगे। तो यहाँ पे देखिए राइडर वैट से सबसे पहला कार्ड हमारे पास है nine of cups and second card is the high priestess, third card is eight of pentacles reverse and fourth card is eight of wands. अब हम ओरेकल से देख लेते हैं। इनफैक्ट ये लेनॉर्मन के कार्ड्स हैं जिनसे मैं देखूंगी अभी। सेकेंड, सॉरी, लेनॉर्मन से है sun and then maybe and then key and then letter. और ओरेकल से है reconciliation, focused, irreconcilable and trapped. ये आंसर कार्ड है, ये मैं आपको बाद में बताऊंगी, मतलब आंसर इन द सेंस कि क्या उनके Next steps होंगे, ये हम बाद में देखेंगे। तो देखिए सबसे पहला कार्ड यहाँ पर है nine of cups. Nine of cups का कार्ड टैरो में विश कम ट्रू का भी होता है और दूसरी बात ये कार्ड बहुत एक love, केयर, प्यार, मोहब्बत को भी रिप्रेजेंट करता है। तो सबसे पहली चीज़ देखिए इन कार्ड से हमें यही दिख रही है कि आप उनके लिए वो विश है, वो डिज़ायर है जिसको वो मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, यानी कि उनके मन में आपके लिए बहुत प्यार है, बहुत love है, इसके लिए कोई डाउट नहीं है। मतलब हम ये नहीं कह सकते हैं कि भाई उनके मन में आपके लिए पता नहीं प्यार है नहीं है, डेफिनेटली बहुत प्यार है, बहुत love है और आप उनके लिए वो विश है, वो डिज़ायर है जिन जिसको वो मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, यानी कि वो आपको अपनी लाइफ में चाहते ही चाहते हैं। और बहुत सारे चांसेस हो सकते हैं कि वो you know अपने प्यार को डायरेक्टली नहीं एक्सप्रेस करते हैं, इनडायरेक्ट वे से हो सकता है, उनकी बॉडी लैंग्वेज से, उनके एक्शन से, उनकी कुछ कुछ बिहेवियर से आपको ऐसा लगता है नहीं यार इनके मन में मेरे लिए प्यार तो है। और दूसरी बात, थोड़ा सा एज गैप भी हो सकता है कुछ पाइल वन के लिए। देखिए जनरल रीडिंग है तो बहुत स्ट्रेस देकर मैं इस चीज़ को नहीं कहती हूँ, बट येस कुछ पाइल वन में हो सकता है एज गैप है। अब इसमें से कोई भी हो सकता है, या तो आप थोड़े से बड़े हैं या वो थोड़े से बड़े हैं, और ये रीज़न हो सकता है थोड़ा सा वो हेजिटेट करते हैं। या नाइन ऑफ कप्स का कार्ड ना एक लेज़ी वाली Energies की भी बात करता है, यानी कि अच्छा कह देंगे, थोड़े से केयर फ्री हो रहे हैं इस चीज़ को लेकर, केयरलेस हो रहे हैं कि भाई कह देंगे क्या जल्दी है, तो इस तरीके का भी एक रीज़न हो सकता है अगर वो नहीं अपनी Feelings को एक्सप्रेस कर रहे हैं। फिर से बोलूँगी, प्यार बहुत करते हैं और आपको अपनी लाइफ में मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, आप उनके लिए वो विश है इनफैक्ट मैं कहूँगी जिसे मैनिफेस्ट करना चाहते हैं। अब देखिए यहाँ पे सन का कार्ड है। सन भी इसी चीज़ को और ज़्यादा कंफर्म करता है कि बहुत एंथुजियास्टिक है आपको लेकर, बहुत you know passionate है। देखिए इस कार्ड में भी लिखा हुआ है hot and passionate, success in love and तीसरा क्या लिखा हुआ है, थ्राइविंग। तो अगेन देखिए तीनों ही जो वर्ड्स लिखे हैं वो इसी चीज़ को फिर से कंफर्म करते हैं कि बहुत पैशनेट हैं आपको लेकर और आपके साथ एक फ्यूचर चाहते हैं। और अगेन देखिए दोनों cards nine of cups and sun, दोनों ही कार्ड्स मैरिज की भी बात करते हैं, तो आपके साथ मैरिज भी चाहते हैं, ये भी एक बहुत उनकी डिज़ायर है, इच्छा है। और पीछे आप लोगों के बीच में अगर कुछ इश्यूज मसले थे तो रिकन्सिलिएशन चाहते हैं। अब कितनी बारी क्या होता है ना कि अनसेड सा एक कोल्ड वॉर टाइप सा चल रहा होता है या अनसेड सा एक डिस्टेंस होता है जहाँ पे आ, कोई बात किसी की बुरी लग गई या व्हाट एवर रीज़न, जैसे मैंने अभी बताया भी कि हो सकता है वो थोड़े से लेज़ी हो रहे हैं तो एक किसी भी लेवल पे डिस्टेंस आ गया तो रिकनसाइल करना चाहते हैं, आपके पास वापस you know relationship में आना चाहते हैं, कनेक्शन चाहते हैं, टुगेदरनेस चाहते हैं। और अगर वाकई में लिटरली आप दोनों के बीच में डिस्टेंस आया, लड़ाई हुई या एक you know दूरी आई, तो वो आपके साथ रिकनसाइल करना चाहते हैं, जो भी इश्यूज़ हैं उनको रिजॉल्व करना चाहते हैं। एंड देखिए यहाँ पे हाई प्रीस्टेस एंड मेबी के भी कार्ड्स हैं। अब हाई प्रीस्टेस का कार्ड कहता है, दो तीन चीज़ें कहता है इनफैक्ट मैं कहूँगी। कुछ के लिए हो सकता है कि वो अपनी Feelings को एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं, क्योंकि हमने देखा कि थोड़ा सा कुछ पाइल वन जिनके बारे में भी सोच कर you know इस रीडिंग को देख रहे हैं, हो सकता है वो थोड़े से लेज़ी हों, जैसे कि मैंने आपको बताया वो एक रीज़न है या what ever the reason में भी वो अपनी Feelings को ना खुल के नहीं बता रहे हैं, या जितना उनके मन में प्यार love आपके लिए है ना उतना नहीं वो एक्सप्रेस कर रहे हैं। हाई प्रीस्टेस सीक्रेसी मेंटेन करने की बात करता है। दूसरी बात, हाई प्रीस्टेस का कार्ड ये भी कहता है कि श्योर नहीं है। अब देखिए बहुत सारे चांसेस हो सकते हैं कि, या मैं इन जनरल के लिए बताऊंगी कि हो सकता है सामने वाला बहुत प्यार करता है लेकिन श्योर नहीं है कि भाई आ, उनको आपको एक्सप्रेस करना चाहिए नहीं करना चाहिए, या फिर इस relationship में कुछ आगे हो सकता है नहीं हो सकता है। अब यहाँ पे रिलीजन, सोसाइटी, कोई भी एक रीज़न हो सकता है। आप मैरिड हैं, वो मैरिड हैं, ये भी एक रीज़न हो सकता है, क्योंकि देखिए कहीं may be and high priestess के कार्ड सिमिलर सी Energies को रिप्रेजेंट करते हैं।
तो हो सकता है कि वो श्योर नहीं है। अब देखिए, श्योर ना होने के बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं, बट ये रीज़न नहीं है कि भाई उनके मन में आपके लिए प्यार नहीं है या वो अपनी Feelings, अपने love को डाउट कर रहे हैं। फिर से मैं कहूँगी प्यार करते हैं, उसमें कोई डाउट नहीं है, बट येस, ये relationship को आगे लेकर जाएं ना लेकर जाएं, इसमें कुछ होगा नहीं होगा, या कोई भी चीज़ें हो सकती है जिनको लेकर वो थोड़ा सा श्योर नहीं है। और यहाँ पर मैं आपको ये कहूँगी, हो सकता है अपनी Feelings एक्सप्रेस नहीं उस तरीके से कर पा रहे हैं जिस तरीके से उनके मन में प्यार है, और ये एक बहुत बड़ा रीज़न मे बी के लिए हो सकता है। एंड थोड़ा सा विजडम के साथ, थोड़ा सा you know सोच समझ के वो एक्शन इनिशिएटिव्स लेना चाहते हैं, यानी कि इस relationship को आगे लेकर जाना चाहते हैं। वो जल्दबाजी नहीं चाहते हैं, वो इम्पल्सिव नहीं होना चाहते हैं। और यहाँ पे देखिए key and eight of pentacles reverse के कार्ड्स भी कहते हैं कि जो भी रीज़न है जिसकी वजह से वो श्योर नहीं है, वो उसको कहीं मन ही मन सॉल्व कर रहे हैं। की का कार्ड देखिए, की क्या होती है, अगर आप की को ही समझे, चाबी को ही समझे, ताले की, ताले को खोल देती है, मतलब जो चीज़ लॉक है उसको चाबी खोलती है। तो जो भी इश्यूज़ हैं, मसले हैं, रीजंस हैं जिनकी वजह से वो मे बी हैं, कहीं वो उनको सॉर्ट आउट कर रहे हैं। और एट ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि कहीं आ, उसके लिए वो एफर्ट कर रहे हैं, क्योंकि ये कार्ड रिवर्स है, हो सकता है कि उनका एफर्ट आपको नहीं दिख रहा है। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आपको जता रहे हैं, आपको दिखा रहे हैं कि भाई वो देखो कितना एफर्ट ले रहे हैं चीज़ों को सॉल्व करने के लिए। कुछ के लिए हो सकता है एफर्ट को नहीं दिखा रहे हैं, क्योंकि रिवर्स कहीं एक बैलेंस्ड एनर्जीज नहीं होता। बट डेफिनेटली वो जो भी इश्यूज़ हैं आपके, आप दोनों के बीच में, जो भी मसले हैं जिनकी वजह से ये relationship नहीं नेक्स्ट लेवल पर जा सकता है या फिर नहीं उस तरीके से चीज़ें हो रही हैं relationship में जिस तरीके से आप दोनों ही चाहते हैं, उनको सॉर्ट आउट करना चाहते हैं। और इसी चीज़ के लिए बहुत फोकस्ड हैं, बहुत फोकस्ड हैं। ठीक है, यहाँ पे देखिए इस कार्ड में लिखा हुआ है obsessed focus only eyes for you. और यहाँ पे इररिकंसिलेबल का कार्ड कहता है, हो सकता है उनको ऐसा लग रहा हो मन ही मन डीपर लेवल के लिए कि कुछ चीज़ें हैं जो शायद सॉल्व नहीं हो सकती, कुछ चीज़ें हैं जो नहीं ठीक हो सकती हैं। तो देखिए वो एक थॉट ज़रूर है, बट फिर भी क्योंकि यहाँ पे की का कार्ड है तो वो उन भी चीज़ों को सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं, उन भी चीज़ों पे वर्क करने की कोशिश कर रहे हैं। एंड यहाँ पर एट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि उनका इंटेंशन है, क्योंकि हम देख रहे हैं थॉट्स, Feelings, Emotions, Intentions, और ये कार्ड Intentions के लिए आता है। वो उनका इंटेंशन है कि बस फटाफट तेज़ी से चीज़ें रिजॉल्व हो जाएं और फिर ये relationship आगे बढ़े। जो भी स्टक Energies हैं या जिस भी चीज़ों की वजह से relationship आगे नहीं बढ़ पा रहा है उसको वो सॉल्व करें और कहीं बहुत तेज़ी से वो इस relationship में आगे बढ़ना चाहते हैं। और ट्रैप्ड का कार्ड कहता है क्योंकि कुछ इश्यूज़ हैं, कुछ मसले हैं जिन पे वो काम कर रहे हैं और कहीं उसको लेकर उस तरीके से चीज़ें नहीं हो पा रही हैं, तो बहुत बंधा हुआ, बहुत रिस्ट्रिक्टेड फील करते हैं और बहुत ज़्यादा इसी चीज़ को लेकर थोड़ा सा परेशान भी होते हैं, मेंटल टेंशन भी उनको होती है और खुद को भी वो कहीं जैसे बोलते हैं ना लूजिंग सेल्फ, तो कहीं नटशेल में हम यही कहेंगे कि परेशान होते हैं इस चीज़ को लेकर, बहुत you know ये चीज़ उनको बॉदर करती है। और लेटर का कार्ड कहता है कि वो आपको अपनी Feelings, Emotions कम्युनिकेट करना चाहते हैं और वो करेंगे। या देखिए हमने अभी देखा थॉट्स, Feelings, Emotions, Intentions, तो भले ही वो उस तरीके से एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले पा रहे हैं, लेकिन उनका इंटेंशन है कि वो बहुत तेज़ी से आगे बढ़े। देखिए कितनी बारी होता है ना लाइफ में हम बहुत कुछ करना चाहते हैं लेकिन सिचुएशन सर्कमस्टांसेस ऐसे होते हैं कि हम नहीं कर पाते हैं। तो यहाँ पे उनका इंटेंशन है कि वो बहुत स्पीड से, बहुत तेज़ी से आगे बढ़ें, आपके लिए इस relationship के लिए एक्शन इनिशिएटिव्स लें, लेकिन नहीं कर पा रहे हैं, नहीं ले पा रहे हैं। आपका relationship है, आप बेहतर समझ पा रहे होंगे कि यहाँ पे क्या रीजंस हैं, बट कांस्टेंट एक एफर्ट उनकी तरफ से रह रहा है चीज़ों को सॉल्व करने का। हालांकि उनको ऐसा लगता है कि कुछ चीज़ें नहीं सॉल्व हो सकती हैं, बट फिर भी वो एफर्ट कर रहे हैं, वो बहुत फोकस्ड हैं इसी चीज़ को सॉर्ट आउट करने के लिए। और जो इर्रिकंसिलेबल का कार्ड है, जो चीज़ें हैं जिनकी वजह से लगता है कि शायद you know ये ठीक हो पाएगा, नहीं हो पाएगा, उसी की वजह से यहाँ पे मे बी का भी कार्ड है। अब देखते हैं कि उनके क्या एक्शंस रहेंगे, क्या उनकी तरफ से इनिशिएटिव रहेगा। तो देखिए एस ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड बहुत क्लियरली बोलता है जो भी चीज़ें बॉदर कर रही हैं वो उनको डेफिनेटली सॉल्व कर पाएंगे और बहुत ही कॉन्क्रीट रियलिस्टिक लेवल पे वो नेक्स्ट स्टेप लेंगे, एक नई बिगनिंग आपके साथ करेंगे ही करेंगे। क्योंकि देखिए पेंटिकल्स का कार्ड सिर्फ हवा में बातों की बात नहीं करता है। जैसे होता है ना कई बारी लोग सिर्फ बातें करते हैं लेकिन एक्शंस मिसिंग होते हैं। यहाँ पर देखिए ये कार्ड कहता है कि ज़्यादा वो एक्शंस लेंगे, वो अपने एक्शन से आपको प्रूव करेंगे, आपको दिखाएंगे कि यस उनके मन में कितना प्यार है। वो सिर्फ बातें नहीं करेंगे। और अगर आप कहीं एक बातें एक्सप्रेस एक्सपेक्ट कर रहे हैं तो आप थोड़े से मायूस हो सकते हैं, क्योंकि कई लोगों के लिए ना बड़ा इंपॉर्टेंट होता है कि सामने वाला एक्सप्रेस करे। तो यहाँ पर देखिए, हालांकि लेटर का कार्ड है, वो एक्सप्रेस करना चाहते हैं और करेंगे भी, लेकिन अपने एक्शंस के ज़रिए ज़्यादा एक्सप्रेस करेंगे, अपने you know एक इनिशिएटिव्स जो वो लेंगे उसके ज़रिए ज़्यादा एक्सप्रेस करेंगे और कोई भी ख्याली पुलाव नहीं बनाएंगे, कोई भी हवा में बात नहीं करेंगे। कहीं फिर से मैं कहूँगी रियलिस्टिक कॉन्क्रीट लेवल पे वो नेक्स्ट स्टेप्स इस relationship में ज़रूर लेंगे। तो ये था पाइल वन आप लोगों के लिए रीडिंग, और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो ज़रूर इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। और अगर आपने Pile 2 यानी कि ग्रीन क्रिस्टल बॉल को चूज़ किया है, या फिर आपका बर्थ मई, जून, जुलाई, अगस्त में से किसी भी मंथ में होता है, ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं पाइल वन की कार्ड्स क्या कहते हैं, जिनके बारे में भी सोचकर आपने ये पाइल चूज़ किया है, उनके क्या ट्रू या फिर current thoughts, feelings, emotions, intentions हैं आपके लिए, और क्या उनकी तरफ से नेक्स्ट स्टेप्स रहेंगे। तो देखिए, सबसे पहला कार्ड है knight of wands reverse. I hope कि आप कार्ड्स को देख पा रहे हैं। सेकेंड कार्ड है page of sorry four of cups reverse, and third card है ten of cups reverse, and fourth card है क्वीन ऑफ पेंटिकल्स। लेनॉर्मेंट से कॉफिन फर्स्ट कार्ड है, सेकेंड कार्ड है लेडी, एंड थर्ड कार्ड है आउल, फोर्थ कार्ड है टॉवर। क्योंकि यहाँ पे लेडी का कार्ड था, मैंने एक और कार्ड आप लोगों के लिए निकाला, शील्ड। ओरेकल से आप लोगों के लिए प्रिटेंडिंग का कार्ड है, keep calm, insecurities and pregnancy. और yes, this is answer card. Answer मतलब क्या उनके नेक्स्ट इनिशिएटिव्स रहेंगे, इसको हम बाद में देखेंगे। तो देखिए, आप देख पा रहे हैं यहाँ पर कॉफिन का कार्ड है, प्रिटेंडिंग का कार्ड है, और कहीं ना कहीं देखिए कॉफिन एंडिंग की बात करता है। तो किसी लेवल पे relationship या तो एंड हो रहा है, अब देखिए सर्कमस्टांसेस सिचुएशन की वजह से कुछ चीज़ें एंड हो रही होती हैं, और कभी-कभी हम एंड करना चाहते हैं, तो कहीं ना कहीं देखिए एंडिंग पे ज़्यादा फोकस करते हुए दिख रहे हैं। या मैं ऐसा भी कह सकती हूँ किसी लेवल पे वो relationship को एंड करना चाहते हैं। देखिए इस कार्ड में लिखा हुआ है dying love, grief, ending, closure, detachment. तो कहीं मैं ये भी कह सकती हूँ कि उतना अटैचमेंट उनके मन में नहीं है। अगर पहले से ही ये relationship है और आ, आपका बहुत एक ब्यूटीफुल पहले relationship था, तो उतना अटैचमेंट अभी नहीं है, या फिर ओवरऑल ही देखिए अभी अभी ही एक अट्रैक्शन शुरू हुई है, तो मुझे नहीं दिख रहा कि उनके मन में बहुत एक अट्रैक्शन है। अट्रैक्शन नहीं, मैं कहूँगी अटैचमेंट है आपके लिए।
प्रिटेंडिंग का कार्ड कहता है someone is not being authentic. तो देखिए जो भी वो कह रहे हैं, कर रहे हैं, कहीं उनका रियल सेल्फ नहीं है वो। बिना ऐसे रियल सेल्फ नहीं है, अगर वो बहुत एक्सप्रेस कर रहे हैं प्यार तो उनके मन में उतना प्यार नहीं है। अगर नहीं एक्सप्रेस कर रहे हैं तो हो सकता है उनके मन में प्यार हो। अब देखिए प्यार और अटैचमेंट दो डिफरेंट चीज़ें होती हैं। तो यहाँ पे कॉफिन का कार्ड अटैचमेंट की बात करता है, डिटैचमेंट की बात करता है, तो डिटैच्ड हैं। और अगर you know एक है भी, अभी हम और कार्ड्स देखेंगे तो चीज़ें बड़ी क्लियर होंगी, but yes you know real self नहीं वो आपको दिखा रहे हैं। एंड यहाँ पे देखिए आउल का कार्ड कहता है जो भी हो वो बहुत विजडम से, बहुत समझदारी से चीज़ों को डील करना चाहते हैं। यहाँ पे फेस द शेडोज़ और इनसिक्योरिटीज़ के कार्ड हैं। देखिए आउल के कार्ड में फेस द शेडोज़ लिखा हुआ है और यहाँ पे इनसिक्योरिटीज़ का भी कार्ड है, low self esteem, self doubt. तो जो भी रीज़न है कि भाई वो प्रिटेंड कर रहे हैं या फिर उतना अटैचमेंट आपके लिए नहीं महसूस कर रहे हैं, उसके लिए आप रिस्पॉन्सिबल नहीं हैं, उनके खुद के रीजंस हो सकते हैं, क्योंकि कहीं उनका हो सकता है कि पास्ट एक्सपीरियंसेस ठीक ना हो, क्योंकि यहाँ पे फेस द शेडोज़। अब देखिए पास्ट एक्सपीरियंसेस कभी इनर चाइल्ड की वजह से भी हो जाते हैं। जब पेरेंट्स का relationship बहुत अच्छा नहीं होता है तब भी कहीं बच्चे relationship में बहुत कंफर्टेबल नहीं होते हैं या फिर ट्रस्ट नहीं कर पाते हैं, उनकी इनसिक्योरिटीज़ होती हैं, डाउट करते हैं सेल्फ को, या फिर पास्ट में कोई relationship अच्छा ना गया हो तब भी, भी लोग डाउट करते हैं। तो देखिए सब पाइल टू के partner के लिए डिफरेंट partner भी हो सकते हैं जिनके भी लिए भी आप सोच रहे हैं उनके लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, बट यहाँ पर मुझे ज़्यादा ये दो रीजंस रहते हुए दिख रहे हैं। और यहाँ पे टॉवर का कार्ड भी देखिए एक अकेलापन चाहने की बात करता है। यहाँ पे देखिए single, controlling and emotional distance, boundaries. तो मैं फिर से कहूँगी सब पाइल टू के लिए डिफरेंट लेवल्स पे ये relationship होगा। कुछ के लिए हो सकता है कि आप एक relationship में हैं उनके साथ, कुछ के लिए हो सकता है कि नहीं है, यहाँ पर वन साइडेड relationship भी हो सकता है। जो भी हो आपको ऐसे लगता होगा कि खुल के इस relationship में नहीं आते हैं, कहीं एक हेल्दी बाउंड्रीज हैं। इनफैक्ट देखिए यहाँ पे नाइट ऑफ वॉन्ड्स का भी कार्ड किसी चीज़ को कंफर्म करता है कि वो ना तो पूरी तरीके से इस relationship में आ रहे हैं और ना ही पूरी तरीके से इस relationship में जा रहे हैं। और इसके रीजंस इनफैक्ट यही हैं कि कहीं वो इम्पल्सिव नहीं होना चाहते हैं, उनकी अपनी इनसिक्योरिटीज़ हैं, उनके अपने फियर्स हैं, और कहीं वो you know अपने लिए स्पेस चाहते हैं, कहीं वो अभी मेंटली प्रिपेयर नहीं है relationship के लिए या you know एक relationship के लिए या कमिटमेंट के लिए। क्योंकि यहाँ पे देखिए टेन ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि ऐसा नहीं है कि उनके मन में बिल्कुल भी Feelings नहीं है, love नहीं है, प्यार है। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि अटैचमेंट और प्यार में डिफरेंस होता है, तो उनके मन में आपके लिए सॉरी फोर ऑफ कप्स का कार्ड मैंने लिया, यहाँ पे टेन ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड है। तो अटैचमेंट और love में डिफरेंस होता है। तो love है और कहीं ना कहीं किसी लेवल पे वो आपके साथ मैरिज के बारे में भी सोचते होंगे, क्योंकि देखिए टेन ऑफ कप्स का कार्ड मैरिज को भी रिप्रेजेंट करता है, या उनको ऐसी फीलिंग आती होगी, क्योंकि ये फीलिंग का कार्ड है कि भाई आपके साथ अगर उनकी शादी होती है या long term commitment committed relationship में रहते हैं तो कितना अच्छा होगा ना। तो यस, देखिए ये कार्ड फीलिंग के लिए हम देखते हैं थॉट्स, Feelings, Emotions, Intentions, तो फीलिंग उनको आती होगी, बट वो फीलिंग you know transitory है, या होता है ना जैसे हम सिर्फ सोचते हैं बट हम उसके ऊपर कोई एक्शन नहीं लेते, या हमारे इनसिक्योरिटीज़ इतनी ज़्यादा होती हैं, हमारे फियर्स इतने ज़्यादा होते हैं कि हम उस थॉट पे, उस फीलिंग पे एक्शन नहीं लेते हैं, या हम लेना चाहते हैं, हम लेते हैं और फिर हम डर जाते हैं, पीछे हो जाते हैं। क्योंकि यहाँ पे नाइट ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का भी कार्ड है, तो ये कार्ड कहता है कि वो पूरी तरीके से ना आते हैं ना जाते हैं, और ये चीज़ आपको बहुत बॉदर कर रही होगी पाइल टू, क्योंकि कंसिस्टेंसी नहीं है उनकी तरफ से, कंसिस्टेंसी मिसिंग है, और आपके लिए भी बड़ा डिफ़िकल्ट हो जाता होगा, क्योंकि एट टाइम्स आपको लगता होगा कि उनके मन में फीलिंग है और एट टाइम्स you know आपको लगता होगा कि गायब हो जाते हैं, पता नहीं इनके मन में क्या है। और यहाँ पे देखिए फोर ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड भी इसी चीज़ को कंफर्म करता है कि कहीं अपनी ही लाइफ में कहीं इमोशनली लो फील कर रहे हैं, उनके अपने रीजंस हो सकते हैं, या फिर ये कार्ड ये भी रिप्रेजेंट करता है कि आप लोगों का relationship बड़ा ही बोरिंग हो गया है, मोनोटनस हो गया है। हो सकता है देखिए सब पाइल टू के ऊपर ये चीज़ ना एप्लीकेबल करे, क्योंकि बहुत सारे लोग देख रहे हैं। मैं एक बहुत ही ओवरव्यू दे रही हूँ, तो कुछ के लिए कुछ चीज़ें रेजोनेट करेंगी, कुछ के लिए कुछ रेजोनेट करेंगी। जैसे फोर ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड बोर्डम और मोनोटनस Energies की बात करता है, तो कुछ के लिए हो सकता है कि वो बोर्डम और मोनोटनस Energies फील कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि अगेन वो अपने पर्सनल फ्रंट में किसी चीज़ को लेकर इमोशनली लो फील कर रहे हैं, उनकी लाइफ में एक डिससेटिस्फेक्शन है जिसकी वजह से relationship में असर पड़ रहा है। कुछ के लिए हो सकता है अगेन ओवरऑल के लिए, ओवरऑल के लिए वो मेंटली प्रिपेयर्ड नहीं है, वो उस स्टेट ऑफ माइंड में नहीं है कमिटमेंट के, relationship के, और लो फील कर रहे हैं अपनी लाइफ में। और देखिए हमने टॉवर के कार्ड में भी इसी चीज़ को देखा कि कहीं वो हेल्दी बाउंड्रीज क्रिएट कर रहे हैं और अभी सिंगल रहना चाहते हैं, यानी कि कमिटेड relationship में नहीं रहना चाहते हैं। क्वीन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है या तो कोई फीमेल है जो इन्फ्लुएंस कर रही हैं, या फिर अभी करियर, प्रोफेशनल फ्रंट और ये सब चीज़ें उनके लिए ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं। या देखिए हो सकता है जो भी आप लोगों के बीच में हो रहा है उनको लग रहा है कि पता नहीं इस relationship में कमिटमेंट होगा नहीं होगा, और इसीलिए वो थोड़ा सा I would say कि नहीं इतने इंटरेस्टेड हैं या उनको इनसिक्योरिटी फील होती है, उनको किसी भी लेवल का एक फियर होता है। तो रीज़न अगेन सबके लिए डिफर करेंगे। और देखिए यहाँ पे शील्ड का भी कार्ड है। शील्ड का कार्ड अगेन खुद को, अपनी Feelings को, अपने दिल को प्रोटेक्ट करने की बात करता है। देखिए इस कार्ड में लिखा हुआ है कॉशियस, गार्डेड, विदड्रॉन। तो यहाँ पे देखिए ओवरऑल अगर मैं देखूँ पाइल टू, तो कहीं खुल के relationship में नहीं आ रहे हैं और उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं लेते हुए दिख रहे हैं। फिर से कहूँगी एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट कहीं उनकी तरफ से इस relationship के लिए आपके लिए मिसिंग रहता हुआ दिख रहा है। और कॉफिन में भी हमने डाइंग love की को देखा और कहीं उतना एक अटैचमेंट नहीं महसूस कर रहे हैं वो आपके लिए, उतना इंटरेस्ट नहीं महसूस कर रहे हैं। रीजंस देखें तो कहीं खुद को प्रोटेक्ट करना चाह रहे हैं, उनको लगता है कहीं वो हर्ट ना हो जाएं, इनसिक्योर फील कर रहे हैं, शायद मेंटली प्रिपेयर नहीं है कमिटेड relationship के लिए। अगेन रीज़न सबके लिए डिफर करेंगे। एंड कहीं देखिए यहाँ पे कीप काम का भी कार्ड है, उनको ऐसा लग सकता है भाई relationship में जाएंगे फिर टेंशन होगा, स्ट्रेस होगा, तो अभी वो अपना मन का सुकून नहीं ख़राब करने देना चाहते हैं। और कहीं ना कहीं आपके साथ आपकी कंपनी एंजॉय करते हैं और ये थॉट भी उनको आता है कि भाई अगर आप दोनों एक साथ हों फ्यूचर में तो कितना अच्छा रहेगा, और इसी इसीलिए शायद relationship में आ जाते होंगे, लेकिन उनके फिर फियर्स होते होंगे तो वो चले जाते हैं। और यहाँ पे देखिए यस लेडी का भी कार्ड है और ये कार्ड मैंने अभी देखा, इसमें फीमेल इन्फ्लुएंस है, न्यू love है, आ, यहाँ पे क्वीन ऑफ पेंटिकल्स का भी कार्ड देखा तो ये न्यू वुमन है, यस। तो देखिए हो सकता है कोई फीमेल है जो उनको इन्फ्लुएंस कर रही है, ये उनकी मदर हो सकती हैं, सिस्टर हो सकती हैं, फ्रेंड हो सकते हैं, कोलीग हो सकते हैं, कोई भी हो सकते हैं, जिस वजह से वो खुल के इस relationship में नहीं आ रहे हैं या नहीं you know initiatives ले रहे हैं, क्योंकि कोई फीमेल उनको इन्फ्लुएंस कर रही है। अब देखते हैं कि उनके क्या एक्शंस रहेंगे। तो यहाँ पे देखिए किंग ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। जो भी उनकी इनसिक्योरिटीज़ हों, जो भी उनके अपने रीजंस हों, but yes king of wands का कार्ड कहता है वो नेक्स्ट एक्शंस लेंगे, इनिशिएटिव्स लेंगे। और हमने देखा भी कि वो आ रहे हैं, जा रहे हैं, ना वो कम्प्लीटली आपको कमिटमेंट देते हैं और ना कम्प्लीटली आपको टाटा बाय बाय कहते हैं। तो ये अभी चल सकता है। लेकिन मैं आपको यही बोलूँगी पाइल टू की अगर आप इस चीज़ से परेशान हो रहे हैं तो आपको ही स्ट्रॉन्ग स्टैंड अपने लिए लेना पड़ेगा, आपको ही कन्फ्रंट करना पड़ेगा कि भाई आप ये चीज़ टॉलरेट नहीं करेंगे और उनको एक डिसीजन लेना पड़ेगा, आइदर they can come और they can go, ये आना जाना आप नहीं टॉलरेट करेंगे। और अगर ऐसा आप करते हैं तो वो इस relationship में आएंगे और you know हो सकता है कि आपको कमिटमेंट भी दें, और कमिटमेंट अगर नहीं भी देंगे तो लॉन्गर टाइम के लिए इस relationship में स्टे करेंगे या करना चाहेंगे। तो ये था पाइल टू आप लोगों के लिए रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को ज़रूर लाइक शेयर करें और लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। अगर आपने पाइल थ्री यानी कि Yellow Crystal को चूज़ किया है या फिर आपका बर्थ सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में से किसी भी मंथ में होता है, ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं पाइल थ्री की कार्ड्स क्या कहते हैं, जिनके बारे में भी सोचकर आपने ये पाइल चूज़ किया है, उनकी क्या ट्रू या फिर current thoughts, feelings, emotions, intentions है आपके लिए और क्या वो नेक्स्ट स्टेप्स इस relationship में लेंगे। तो देखिए, सबसे पहला कार्ड हमारे पास यहाँ पर सिक्स ऑफ सोर्ड्स रिवर्स है, then we have the emperor reverse, फिर हमारे पास पेज ऑफ कप्स है, and then we have ace of swords reverse. Oracle से हमारे पास unconditional love, anxiety, finances and open gate के कार्ड्स हैं। लेनॉर्मेंट से हमारे पास rider, snake, child and scythe के कार्ड्स हैं और ये आउटकम का कार्ड है, यानी कि वो क्या एक्शन इनिशिएटिव्स लेंगे ये मैं बाद में रीड करूँगी। तो देखिए, सबसे पहला कार्ड यहाँ पर मुझे दिख रहा है अनकंडीशनल love, और ये कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि अभी जो भी आपके relationship में चल रहा हो, रह रहा हो, उनके मन में आपके लिए अनकंडीशनल love है। और देखिए, ये सबसे प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ love होती है। अनकंडीशनल love मतलब इस प्यार की कोई सीमा नहीं है, इस प्यार की कोई लिमिट नहीं है। इस कार्ड में भी लिखा हुआ है this love knows no bound, जहाँ पे कोई शर्त नहीं है, जहाँ पे कोई कंडीशन नहीं है, मतलब आप करें तो ठीक है, आप नहीं करें तो भी ठीक है, हम तो आपको प्यार करेंगे ही करेंगे। तो उस तरीके का एक प्यार उनके मन में है। और अभी हाल फिलहाल के लिए देखें तो कहीं आप दोनों के relationship में कुछ इश्यूज, मसले रह रहे हैं। यहाँ पे साइथ का card abrupt ending, rejection, divorce, coming to an end की बात करता है। अब देखिए, जनरल रीडिंग है तो इससे रिलेटेड Energies आप दोनों के relationship में रह सकती हैं या फिर इस तरीके की Energies, यानी कि हो सकता है कि आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक दूसरे जन को उतनी अटेंशन ना दे रहे हों, उतना you know एक प्रायोरिटाइज ना कर रहे हों, किसी लेवल पे रिजेक्शन या तो आप महसूस कर रहे हैं या वो महसूस कर रहे हैं, उनके लिए ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है, क्योंकि ये कार्ड्स हम देख रहे हैं उनकी क्या Energies हैं। तो कहीं देखिए एक रिजेक्शन महसूस कर रहे हैं और हो सकता है आप लोगों का relationship एंडिंग की तरफ जा रहा है या फिर किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से एक breakup आप दोनों के बीच में हो गया है। कभी-कभी देखिए बड़ा टेम्परेरी सा breakup हो जाता है, लड़ाई हो गई और अब लग रहा है पता नहीं बातचीत होगी नहीं होगी।
पैचअप होगा नहीं होगा। कई बारी बिल्कुल बात करके एक डिसाइडेड breakup होता है कि भाई अब देखो अब तो हो ही गए हम अलग। तो किसी भी तरीके का, किसी भी लेवल का एक breakup, एक लड़ाई, एक डिस्टेंस भी मैं कह सकती हूँ आप दोनों के बीच में रहता हुआ दिख रहा है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो मैं बहुत स्पेसिफिकली नहीं बोल सकती हूँ, बहुत सारे लोग देख रहे हैं, सबके रिलेशनशिप्स डिफरेंट लेवल पे होंगे। और यहाँ पे देखिए सिक्स ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड भी कहता है कि जो भी आप दोनों के बीच में डिस्टेंस आया, दूरी आई, कहीं वो मूव ऑन नहीं कर पा रहे हैं, वो अभी भी इस relationship में स्टक हैं, अभी भी कहीं you know वो अटके हुए हैं इस relationship में। और ये कार्ड एक और बात कहता है, या तो ये जो दूरी आई, जो भी you know issues आपके बीच में रहे इसलिए रहे, शायद आप within the city, within the city तो खैर हम नहीं ट्रैवल करते हैं, बट हाँ कभी-कभी you know इतना हमारा काम होता है कि हम टिक के नहीं बैठ पा रहे हैं, तो उस सिनेरियो में भी ये कार्ड आ जाता है। नहीं तो out of the city, out of the country आप ट्रैवल कर रहे थे, या जिनके बारे में सोच कर आपने ये पाइल चूज़ किया है वो ट्रैवल कर रहे थे और इसकी वजह से इश्यूज मसले हुए। और दूसरा देखिए यहाँ पर the emperor reverse का कार्ड है, तो आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक बहुत ज़्यादा कंट्रोलिंग हो रहे होंगे। आप देख पा रहे हैं इस कार्ड को, यहाँ पर ये जो फिगर है इन्होंने बंदों को रस्सी से पकड़ा हुआ है और अपने जैसे बोलते हैं ना पपेट होते हैं ना, कठपुतली की तरह नचाना या अपने तरीके से चलना, तो बहुत ही क्लियरली ये कार्ड कहता है कि बहुत ज़्यादा कंट्रोलिंग, या तो आप थे या वो थे, और हो सकता है वो हों इसीलिए आप थोड़ा सा डिस्टेंस कर रहे हैं और वो अभी भी you know इस चीज़ से बाहर नहीं निकल पाए हैं। तो देखिए आप दोनों में से कोई एक ओवर कंट्रोलिंग थे। एंड यहाँ पर देखिए स्नेक का कार्ड है। स्नेक का कार्ड कहता है कि कोई तीसरा इंसान भी था इस relationship में या है। अब देखिए स्नेक के कार्ड में बिट्रेयल, लाइज, डिसीट, जेलेसी लिखा हुआ है, तो किसी तरीके की एक cheating भी रहती हुई दिख रही है। अब ये cheating सबके लिए डिफर करेगी क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। स्नेक कहीं एक्स को भी रिप्रेजेंट करता है, स्नेक कहीं you know third या बोलेंगे जैसे हम हिंदी में बोलते हैं ना, क्रूड भाषा में बोलते हैं दूसरी औरत, तो उस तरीके की भी Energies को रिप्रेजेंट करता है। जो एक थर्ड पार्टी Energies हैं उनको भी रिप्रेजेंट करता है। अब फिर से कहूँगी ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए स्नेक वाली Energies डिफर कर सकती हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि भाई जैसे हमने बोला दूसरा कोई इंसान है आप दोनों के बीच में, थर्ड पार्टी Energies हैं। कुछ के लिए हो सकता है ट्रांसपेरेंसी नहीं है, झूठ बोला है या फिर कोई बात छुपाई है। जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आ रही हैं वो मैं बोल रही हूँ, लेकिन किसी भी तरीके का एक झूठ, बिट्रेयल या धोखा रह सकता है। और ये भी एक रीज़न हो सकता है कि आप दोनों के बीच में breakup जैसी कंडीशन है, breakup जैसा सिनेरियो है, किसी लेवल पे दूरी आ रही है, या फिर you know आप दोनों चाह रहे हैं। और देखिए यहाँ पे चाइल्ड का कार्ड एक दो चीज़ें अगेन कहता है कि शायद आप दोनों में से कोई एक इतने ज़्यादा कमिटमेंट नहीं चाह रहे थे, या मैं कहूँगी सीरियस नहीं थे। सीरियस एक्चुअली थोड़ा सा नेगेटिव वर्ड हो जाता है, बट यस शायद बहुत ही कैजुअल लिया हुआ था चीज़ों को, बहुत ज़्यादा ही केयर फ्री एटीट्यूड था। और देखिए अगर हम स्नेक और चाइल्ड के कार्ड को कंबाइन करें, new love and you know कोई थर्ड पार्टी, ये भी कहीं एक सिमिलर सी Energies होती हैं इस सिनेरियो में। तो इस तरीके की Energies आप दोनों के relationship में या तो रही, या फिर आप दोनों में से कोई एक किसी और की तरफ किसी लेवल पे अट्रैक्ट हो रहे थे। और अभी अगर हम उनकी Energies देखें तो यहाँ पे एंजाइटी का कार्ड कहता है कि बहुत ज़्यादा एक रेस्टलेसनेस महसूस कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा you know परेशान हो रहे हैं। और हमने अभी देखा कि कहीं आप दोनों के बीच में इश्यूज़ मसले रह रहे हैं, तो कहीं आपसे दूर होके या फिर आपके साथ जो भी इश्यूज़ रह रहे हैं, ऐसे सिनेरियो में वो खुश नहीं हैं, वो बहुत परेशान हो रहे हैं। कभी-कभी होता है ना, हम परेशान होते हैं तो हमें लगता है पता नहीं सामने वाले को असर इस चीज़ का पड़ रहा है नहीं पड़ रहा, सामने वाले को फ़र्क पड़ रहा है नहीं पड़ रहा। तो यहाँ पर एंजाइटी का कार्ड कहता है कि बहुत ज़्यादा वो इफ़ेक्ट हो रहे हैं जो भी आप दोनों के बीच में हो रहा है। यहाँ पे कार्ड में लिखा हुआ है फियर, अनसर्टेनिटी, स्ट्रेस। और यहाँ पे देखिए किसी भी चीज़ का स्ट्रेस हो सकता है, मनी का भी हो सकता है। इस कार्ड में लिटरली मनी इकोनॉमी लिखा हुआ है और यहाँ पर भी हमारे पास फाइनेंसेस का कार्ड है। तो कहीं मनी, स्ट्रेस, फाइनेंशियल सपोर्ट भी एक रीज़न आप दोनों के बीच में इश्यूज़ का रह सकता है। तो देखिए बहुत सारे यहाँ पे रीजंस कार्ड्स बता रहे हैं क्यों आप दोनों के बीच में डिस्टेंस हो रहा है या फिर पीछे हुआ, लेकिन जो भी अगेन सिनेरियो आप दोनों के बीच में है वो आपसे बहुत बहुत प्यार करते हैं। अगर आप ये जानना चाहते हैं कि भाई वो क्या महसूस कर रहे हैं, तो वो स्टक महसूस कर रहे हैं आपके साथ इस relationship में और मूव ऑन नहीं कर पा रहे हैं, बहुत ज़्यादा आपके लिए प्यार है और बहुत एक एंजाइटी महसूस कर रहे हैं। ये भी हो सकता है कि कोई फीमेल उनको बहुत इन्फ्लुएंस कर रही हैं, बहुत ज़्यादा। जैसे देखिए स्नेक ना पॉइजन की बात करता है, जहर की बात करता है, तो एक जहर इस relationship में किसी भी लेवल पे रह रहा है, या फिर कोई फीमेल है, क्योंकि स्नेक फीमेल को रिप्रेजेंट करता है, जो एक जहर वाली Energies क्रिएट कर रहा है, जिसकी वजह से इश्यूज मसले रह रहे हैं। लेकिन देखिए जो भी हो, कहीं मुझे आप दोनों में से कोई एक बहुत सीरियस नहीं relationship को लेकर रहता हुआ दिख रहा है। व्हेन आई से बहुत सीरियस, मतलब कमिटमेंट के लिए रेडी नहीं है, फ्यूचर की नहीं सोच रहे हैं, क्योंकि राइडर का कार्ड भी अगर आप देखें तो इन एंड आउट की बात करता है, न्यू love की बात करता है, चाइल्ड का कार्ड भी न्यू love की बात करता है। तो कहीं कोई नया इंसान भी आप दोनों के बीच में आ रहा है जिसकी वजह से भी इश्यूज हो सकते हैं। देखिए राइडर के कार्ड में राइवल लिखा हुआ है, मूविंग क्विकली लिखा हुआ है। हो सकता है कि देखिए ज़्यादा चांसेस मुझे दिख रहे हैं पाइल थ्री कि आप शायद बहुत इजीली मूव ऑन कर गए हैं। आप you know जैसे बोलते हैं ना कि कि लाइफ में कोई और नया आ गया है और वो इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं, वो अभी भी आपको अपनी लाइफ में चाहते हैं, सिचुएशन को कंट्रोल करना चाहते हैं। और एस ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि आपको हासिल करना चाहते हैं। एंड एक और चीज़ कहता है कि बहुत कंफ्यूज हैं, क्लैरिटी लाना चाहते हैं। देखिए एस ऑफ सोर्ड्स के कार्ड में चाबी है कि कहीं ताले को खोलने की बात करती है, तो मतलब जो भी इश्यूज हैं उनको रिजॉल्व करना चाहते हैं, उनको सॉल्व करना चाहते हैं। और यहाँ पे पेज ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि आपसे कांटेक्ट करना चाहते हैं, आपसे मिलना चाहते हैं, आपसे कनेक्ट करना चाहते हैं। और राइडर का कार्ड भी कहीं you know contact करने की बात करता है, कनेक्शन बनाने की बात करता है। और यहाँ पे ओपन गेट का कार्ड भी कहीं इसी चीज़ की Energies को और कंफर्म करता है कि पीछे जो भी दरवाजे अगर बंद हुए या उनकी तरफ से जो भी इश्यूज हुए, अब वो दरवाजे खोलना चाहते हैं। और कहीं फिर से मैं कहूँगी कि आपके साथ कनेक्ट करना चाहते हैं, आपसे मिलना चाहते हैं, आपके साथ मिल के चीज़ों को रिजॉल्व करना चाहते हैं। एंड uh, उनके मन में आपके लिए बहुत प्यार है, वो मूव ऑन नहीं कर पा रहे हैं। तो अब देखिए नटशेल में अगर मैं आपको बताऊं तो यहाँ पर कोई भी इंसान कंट्रोलिंग हो सकता है, लेकिन मुझे ज़्यादा दिख रहा है कि वो बहुत कंट्रोलिंग है, डोमिनेटिंग है। और हो सकता है इसीलिए जो भी इंसान ने थोड़ी सी दूरी बनाई, ये एक बहुत बड़ा रीज़न रहता हुआ दिख रहा है। और अभी हाल फिलहाल कोई नया इंसान या तो उनकी लाइफ में आ रहा है या आपकी लाइफ में आ रहा है। और अगर उनकी लाइफ में आ भी रहा है फिर भी वो आपसे नहीं मूव ऑन कर पाए हैं, फिर भी वो आपको बहुत प्यार करते हैं, उनके मन में आपके लिए बहुत प्यार है। और उन, उनका या उन्होंने मैं कहूँगी दरवाज़ा खोला हुआ है आपके लिए। ये भी हो सकता है कि अगर आप उनकी लाइफ में आए तो जो भी नया इंसान अभी उनकी लाइफ में आ रहा है वो उनसे कनेक्शन तोड़ दें, वो उनसे नाता तोड़ दें, या you know क्योंकि आपके साथ चीज़ें नहीं रिजॉल्व हो रही हैं इसलिए जो भी नया इंसान आ रहा है, कभी-कभी होता है ना कि हम अपने मन को ठीक करने के लिए या फिर उस एनर्जी में से बाहर निकलने के लिए भी नए इंसान के साथ कनेक्ट करते हैं, तो वो भी एक रीज़न रह सकता है उनका नए इंसान के साथ कनेक्ट करना। बट डेफिनेटली देखिए इस relationship में कोई नया इंसान आ रहा है, थर्ड पार्टी है, ट्रांसपेरेंसी नहीं है, झूठ है, एंड um, कहीं you know dhokha भी किसी लेवल पे है। अब यहाँ पे कुछ के लिए बहुत ही छोटे लेवल पे धोखा हो सकता है, बहुत ही जैसे बोलते हैं ना कि छोटा-मोटा धोखा हो सकता है। बट येस, ये चीज़ें बहुत श्योर हैं कि आपसे दूर रह के या आपके साथ जो भी इशू उनका चल रहा है वो बहुत एंग्शियस हैं, रेस्टलेस हैं, उनको बहुत एंग्जाइटी हो रही है, प्यार है उनके मन में एंड चीज़ों को किसी लेवल पे रिजॉल्व करना चाहते हैं।
एंड मनी फाइनेंसेस भी एक इशू है। अब देखते हैं कि होगा क्या, वो करेंगे क्या। तो यहाँ पे देखिए टू ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि डेफिनेटली वो इस relationship को नेक्स्ट लेवल पर लेकर तो जाना चाहते हैं, लेकिन नहीं एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं। और कहीं देखिए इसके लिए सब पाइल थ्री के जो भी इंसान आपने जिनके बारे में भी सोचा है और ये पाइल चूज़ किया, उनको कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है। अब ये कॉन्फिडेंस हो सकता है उनको खुद पे नहीं आ रहा है, आप पे नहीं आ रहा है, relationship पे नहीं आ रहा है, सिचुएशन सर्कमस्टेंसेस पे नहीं आ रहा है, बट यस कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है। चीज़ों को नेक्स्ट लेवल पर लेकर तो जाना चाहते हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता पाइल थ्री की वो एक्शन इनिशिएटिव्स लेंगे। तो आप बहुत ज़्यादा उनसे उम्मीद ना रखें, बहुत उनका वेट ना करें, बहुत उनसे एक्सपेक्ट ना करें। इसके बावजूद कि उनके मन में आपके लिए प्यार है, या फिर देखिए अगर आपके मन में उनके लिए प्यार है तो उनको इस चीज़ का एहसास है कि आप अनकंडीशनल love उनको करते हैं। ये भी एक सिनेरियो रह सकता है क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। तो ये थी पाइल थ्री आप लोगों के लिए रीडिंग, और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।